नमस्कार मेरे सारे दोस्तों को स्वागत है आपका आज की वीडियो में। Institute of forest biodiversity, Indian council of forest research and education department की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है, जिसके बारे में आज आपको जानकारी दूंगा। ये जो वैकेंसी है इसकी notification पब्लिश हुई थी वो हुई थी 28 सितंबर 2020 को, और ये जो वैकेंसी है तीन अलग अलग पोस्टों के ऊपर निकाली गई है। पहले मैं आपको दूसरी पोस्ट के बारे में बताता हूँ। दूसरी जो इसके अंदर पोस्ट है वो है लोअर डिवीजन क्लर्क की। इस पोस्ट पे अप्लाई करने के लिए आपने बारहवीं क्लास पास कर रखी होनी चाहिए। उसी के साथ में आपकी जो टाइपिंग है आपको 30 वर्ड पर मिनट की इंग्लिश में और हिंदी में आपको 25 वर्ड पर मिनट टाइपराइटर के ऊपर आनी चाहिए, या तो आपको कंप्यूटर के ऊपर 30 वर्ड पर मिनट हिंदी में और 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में आपको आनी चाहिए, तब आप एलिजिबल रहेंगे लोअर डिवीजन क्लर्क की पोस्ट पे अप्लाई करने के लिए। और देख सकते हैं आप इसके अंदर टोटल जो नंबर ऑफ वैकेंसी निकाली गई है, टोटल एक पोस्ट पे इसके अंदर वैकेंसी निकाली गई है जो कि ओबीसी कैटेगरी के लिए है। पे स्केल देखें तो इसके अंदर आपको जो रहेगा वो उन्नीस हज़ार रुपये पर मंथ रहेगा। और आगे बात करते हैं अगली पोस्ट के बारे में, तो अगली जो पोस्ट है वो है मल्टीटास्किंग स्टाफ की, एमटीएस की पोस्ट है। इसके अंदर आपका जो पे स्केल रहेगा वो अट्ठारह हज़ार रुपये रहेगा। टोटल तीन वैकेंसी इसके अंदर निकाली गई है। आप देख सकते हैं कि कौन कौन सी कैटेगरी के अंदर कितनी वैकेंसीज निकाली गई है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखें तो आपने दसवीं क्लास पास कर रखी होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, और उसी के साथ में आपको मिनिमम तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए इसी रिलेटेड ट्रेड के अंदर, तब आप एलिजिबल है एमटीएस की पोस्ट पे अप्लाई करने के लिए। और एज लिमिट की बात करें तो अट्ठारह साल से सत्ताईस साल तक के जो भी कैंडिडेट है वो इन तीनों ही पोस्टों पर अप्लाई कर सकेंगे। और आगे मैं आपको बताता हूँ सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। पहले देखते हैं LDC की पोस्ट के लिए। तो अगर आप LDC की पोस्ट पर अप्लाई करते हैं तो इसके अंदर जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस है आपसे 100 एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसके अंदर आपसे 25 क्वेश्चन तो क्वांटिटी एप्टीट्यूड से, इंग्लिश लैंग्वेज से 25 क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस से 25 क्वेश्चन और जनरल इंटेलिजेंसी से 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल आपसे सौ मार्क्स सौ मार्क्स का आपका पेपर होगा, जो कि आपको एक घंटा तीस मिनट दिया जाएगा। तो एक घंटा तीस मिनट के अंदर आपको सौ क्वेश्चन कंप्लीट करने होंगे। इसको क्वालिफाई करने के बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। देखते हैं अगली पोस्ट के बारे में। तो अगली जो पोस्ट थी वो है मल्टीटास्किंग स्टाफ की। तो इसके अंदर भी आपसे एमसीक्यू टाइप सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और अगर आप उसको क्वालिफाई कर जाते हैं तो उसके बाद आपका सिलेक्शन लिया जाएगा। और आगे बात करते हैं नेगेटिव मार्किंग की। तो इसके अंदर आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी जो कि वन फोर्थ की होगी। अगर आपके चार आंसर गलत होते हैं तो आपका एक नंबर डिडक्ट कर लिया जाएगा। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें। आगे मैं आपको बताता हूँ इस वैकेंसी को अप्लाई कैसे करना है। इस वैकेंसी को आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है। इस वैकेंसी को अप्लाई करने से पहले एप्लीकेशन फ़ीस की पेमेंट करनी है, वो तीन सौ रुपये करनी है। आगे मैं आपको बताता हूँ वो आपको एप्लीकेशन फ़ीस की पेमेंट कैसे करनी होगी। तो इसके अंदर आपको डिमांड ड्राफ्ट करना होगा जो कि director institute of forest biodiversity इनके पक्ष में दिया हुआ होना चाहिए हैदराबाद में। तो आपको डिमांड ड्राफ्ट करना होगा। डिमांड ड्राफ्ट के जो स्लिप मिलेगी उस स्लिप के पीछे आप अपना नाम और जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट का भी आप अपना नाम लिख दें। और जो जो एस सी एस टी और वुमेन कैंडिडेट हैं वो उनको इसमें एप्लीकेशन जो फीस है उसके अंदर छूट भी दी गई है।
और आगे मैं आपको बताता हूँ इस वैकेंसी को अप्लाई कैसे करना है। इस वैकेंसी को जैसे कि मैंने आपको बताया ऑफलाइन अप्लाई करना है। ऑफलाइन अप्लाई करने के लिए इसका जो Application Form है उसका जो लिंक है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। सिंपली आपको इसके एप्लीकेशन जो फॉर्म है उसको फिल करना है। फिल करने के बाद आपको आपके जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स है उनकी जो फोटोकॉपीज़ है उसको इसके साथ अटैच करना है। अटैच करने के बाद आपको ये जो एड्रेस दिख रहा है इस एड्रेस पे आपको बाई पोस्ट कर देना है। और इस वैकेंसी को ऑफलाइन अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो है 24 नवंबर 2020 की। तो आपको 24 नवंबर 2020 से पहले पहले इस वैकेंसी को ऑफलाइन अप्लाई करना है। और जब आप इस वैकेंसी को अप्लाई करेंगे तो आपकी जो दो फोटो आपको जिनके पीछे आपका नाम और आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो उस पोस्ट का नाम लिख के आपको उस आपके एनवलप के अंदर डालनी है। और जो आपका एनवलप होगा उसके जो ऊपर आपको application for the post of और जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट का भी नाम लिख देना है। और देखते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में, तो इनके द्वारा फोर्थ पॉइंट के अंदर बताया गया है कि अगर आप अपनी इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन फिल करके भेजेंगे तो आपका जो Application Form है उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और दूसरा पॉइंट के अंदर बताया गया है कि अगर आप अपने डॉक्यूमेंट पे साइन नहीं करते हैं या आप डेट फिल नहीं करते हैं या आप फोटोग्राफ को अटैच नहीं करते हैं तब भी आपका जो डॉक्यूमेंट है उनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और इनके द्वारा ये भी बताया गया अगर आप प्रॉपर जो आपके सर्टिफिकेट है उनको उनकी जो फोटोकॉपीज़ है वो अगर अटैच नहीं करते हैं तब भी आपका जो Application Form है उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। कर सकते हैं। तो फिलहाल अभी तो यही था इस वैकेंसी में बताने के लिए। अगर इस वैकेंसी से रिलेटेड आपका कोई भी question या डाउट है तो आप मुझसे नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। ऐसे ही गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब्स की डिटेल टाइम टू टाइम जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.